अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Dr. Huma Aslam है। मैं एज ए कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट काम कर रही हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि bipolar effective disorder और borderline personality disorder में क्या डिफरेंस है। सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स और साइकाइट्रिक डिसऑर्डर्स किस तरह एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। जो पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स होते हैं वो बेसिकली एक बंदे का हार्डवेयर होता है जो मोर लेस कांस्टेंट रहता है, जबकि साइकाइट्रिक डिसऑर्डर्स किसी बंदे का सॉफ्टवेयर होता है जो चेंज होते हैं, जो आते जाते रह सकते हैं। इसको हम इस तरह भी मिसाल दे सकते हैं कि पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स किसी इलाके की आबो हवा है और साइकाइट्रिक डिसऑर्डर्स किसी जगह का मौसम है जो कि बदलता रहता है, जबकि आबो हवा मोर लेस कांस्टेंट रहती है। जैसा कि किसी इलाके का मौसम उसकी आबो हवा पे मुनहसर होता है, यूके यूरोप वगैरह बहुत सर्द इलाके हैं, वहाँ सर्द आबो हवा के एरियाज़ हैं, वहाँ पे जो गर्मी का मौसम भी होता है वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होता, और हमारा इलाका गर्म आबो हवा का एरिया है तो यहाँ पे सर्दियाँ भी इतनी शदीद नौइयत की नहीं होती। तो इसी तरह अगर किसी को नार्सिसिस्टिक personality disorder है तो उसमें अगर depression आएगा तो उसमें मेन फीचर इरिटेबिलिटी या गुस्सा होगा। अगर किसी को डिपेंडेंट personality disorder है तो उसमें मेन फीचर depression का होपलेसनेस या हेल्पलेसनेस होगी। तो साइकाइट्रिक डिसऑर्डर डिपेंड करता है कि उसकी पर्सनालिटी कैसी है। अब बात करेंगे कि borderline personality disorder क्या होती है। Borderline personality disorder basically एक personality disorder है जिसमें अनस्टेबल मूड, अनस्टेबल रिलेशनशिप्स और इम्पल्सिविटी होती है। इसके नाइन फीचर्स हैं। अगर पाँच या पाँच से ज़्यादा फीचर्स हों तो कहा जाता है कि उस बंदे को borderline personality disorder है। इसमें इनको एक कांस्टेंट फियर ऑफ अबेंडनमेंट रहता है। इनको लगता है कि लोग इनको छोड़ जाएंगे, इनके रिश्तेदार, इनके दोस्त इनको छोड़ जाएंगे, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा एफर्ट पुट इन करते हैं ताकि लोग इनको छोड़ के ना जाएं, और बाज़ औक़ात ऐसे काम कर देते हैं जो नॉर्मली लोग नहीं करते उस रिलेशनशिप को बचाने के लिए। इसके अलावा इनको क्रॉनिक फीलिंग ऑफ एम्प्टीनेस रहती है, इनके अंदर एक खला रहता है जो किसी भी रिलेशनशिप से पुर नहीं होता। इनके एंगर आउटबर्स्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव किस्म का एंगर होता है और गुस्से में ये कुछ भी करते हैं, इम्पल्सिव होते हैं, सम टाइम ऐसे डिसीजंस ले लेते हैं जो कि आम लोगों के लिए पॉसिबल नहीं होते, जैसे अनसेफ ड्राइविंग कर सकते हैं, ड्रग्स कर सकते हैं, बिंज ईटिंग कर सकते हैं। इनके अनस्टेबल रिलेशनशिप्स होते हैं, इनके रिलेशनशिप स्टार्ट होते हैं, फ्रेंड्स बनते हैं, लेकिन बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा ये अपने आप को नुकसान पहुँचा सकते हैं, multiple attempts of self harm होती हैं, अपने आप को कट्स लगा सकते हैं, ड्रग्स की ओवरडोजेज कर सकते हैं, इस तरह के इकदामात करते हैं अपने आप को नुकसान पहुंचाने के लिए, अपनी इमोशनल पेन को कम करने के लिए। इनके मूड अनस्टेबल होते हैं, कभी ये बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और कभी ये बहुत ज़्यादा उदास होते हैं, और ये वाला फीचर इसको bipolar effective disorder से मिक्स करता है। लेकिन bipolar effective disorder की जो दो दो मूड स्टेट्स होती हैं वो कम अज़ कम एक से दो हफ्ते और ज़्यादा से ज़्यादा कुछ महीने रहती हैं, चार से छः महीने तक रहती हैं, जबकि Bipolar Effective Disorder की जो मूड स्टेट्स होती हैं वो कुछ घंटे भी रह सकती हैं। ये कुछ फीचर्स हैं जो borderline personality disorder के हैं और इसमें से अगर पाँच या पाँच से ज़्यादा फीचर्स हो तो कहा जाता है कि उसको ये वाला मसला है। इसके अलावा Bipolar Effective Disorder के बारे में मैं पहले वीडियो कर चुकी हूँ, तो आपको नीचे डिस्प्ले में लिंक में दे दिया जाएगा, आप उसको देख सकते हैं कि Bipolar Effective Disorder की mainstay of treatment medicine है। एक माहिर अमराज नफ्सियात डिटेल हिस्ट्री के बाद बहुत आसानी से बता सकता है कि ये borderline personality disorder है या Bipolar Effective Disorder है। अगर आपको या आपके किसी जानने वाले को इस किस्म के किसी भी साइकाट्रिक इश्यूज़ का सामना है तो बराह करम किसी माहिर अमराज नफ्सियात को चेक करवाएं ताकि बर वक्त इसका इलाज शुरू किया जा सके और इसको ठीक किया जा सके। Thank you very much.